आप सभी का स्वागत है। आज की इस कहानी का नाम है असली पत्नी कौन। यह एक पति पत्नी की कहानी है। सेठ दुर्गादास और उनकी धर्मपत्नी आशा देवी का रामनगर में एक सभ्य परिवार था। दुर्गादास ने अपनी मेहनत से खूब धन दौलत कमाया था, पर दुर्गादास को एक दुख था कि उसके इकलौते बेटे मोहन को शराब और जुए की बुरी लत थी। वो रोजाना शराब पीकर बेसुध होकर देर से घर लौटता था। मोहन की रोजाना शराब और जुए की लत ने सेठ दुर्गादास की चिंता बढ़ा दी थी। हर समय दुर्गादास और आशा मोहन को लेकर परेशान रहने लगे। एक दिन दुर्गादास ने आशा से कहा, मैं सोच रहा हूँ कि मोहन की शराब और जुए की लत बढ़ती जा रही है। मैंने किशोर भाई साहब से बात की हुई है, उन्होंने एक लड़की बताई है, बहुत ही अच्छे घराने की सुशील लड़की है। मैं सोच रहा हूँ मोहन की शादी कर देते हैं, शायद बहू के आने से मोहन थोड़ा सुधर जाए। आशा, ये तो आप ठीक कह रहे हो, किशोर भाई साहब से बात करके हम रिश्ता पक्का कर देते हैं। सेठ दुर्गादास अपने मित्र किशोर से बात करके लड़की के घर वालों से बात करता है। उसी शाम मोहन जब घर आता है, सेठ दुर्गादास उसे कहता है, दुर्गादास, मैंने तुम्हारे लिए लड़की पसंद की है, लड़की अच्छे घराने की पढ़ी लिखी है। मोहन, मुझे कोई शादी नहीं करनी पिताजी। दुर्गादास, मोहन अगर तुमने इस शादी के लिए मना किया तो तुम्हारा खर्चा पानी पैसे सब मिलने बंद हो जाएंगे। पिता की कही बातों को सुनकर मोहन डर जाता है और शादी के लिए हाँ कर देता है। कुछ दिनों बाद मोहन की शादी सुहाना नाम की लड़की से हो जाती है। सुहाना बहुत ही सुशील और समझदार लड़की थी। वो अपनी सास आशा और ससुर दुर्गादास का बहुत ध्यान रखती थी, पर मोहन उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। दुर्गादास ने सोचा था कि मोहन की शादी के बाद शायद आदतें सुधर जाएगी, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। मोहन अभी भी रोजाना शराब के नशे में ही रहता था। दुर्गादास, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है, मैंने वकील साहब को बुलाया है। मैं चाहता हूं कि मरने से पहले अपनी सारी जायदाद सुहाना बहू और उसके होने वाले बच्चों के नाम कर जाऊं। मैं नहीं चाहता कि मोहन की बुरी आदतें इस घर को तबाह कर दें। सारी जायदाद सुहाना और उसके होने वाले बच्चों के नाम करके सेठ दुर्गादास स्वर्ग सिधार जाते हैं। दुर्गादास के मरने के बाद सुहाना अपनी सास आशा का बहुत ख्याल रखती थी। वो आशा को कभी भी दुखी नहीं रहने देती थी। एक दिन, माँ जी, ये लीजिए आपका हल्दी वाला दूध। आशा, बहू, तुम मेरा कितना ख्याल रखती हो। एक मोहन है जो सारा दिन घर से गायब रहता है, पता नहीं अभी भी कहाँ होगा। मोहन, माँ, ये सब क्या है? पिताजी ने सारी जायदाद सुहाना के नाम क्यों कर दी? जैसे मैं तो उनका बेटा ही नहीं। आशा, मोहन, तुम्हारी शराब की बुरी आदतों की वजह से तुम्हारे पिताजी ने ऐसा किया है। मोहन, पिताजी ने ये सब ठीक नहीं किया माँ। मोहन गुस्से में फिर से शराब पीने के लिए घर से बाहर निकल जाता है।
वो एक बार में पहुंचता है। वह देखता है सामने एक लड़की डांस कर रही है। मोहन लड़की को देखकर चौंक जाता है। लड़की बिल्कुल मोहन की पत्नी सुहाना की शक्ल की होती है। मोहन के दिमाग में सुहाना को रास्ते से हटाने की तरकीब आ जाती है। वो मैनेजर को बोलकर लड़की को अपने पास आने को कहता है। लड़की उसकी टेबल पर जाती है। मोहन, मेरा एक काम करोगी? बहुत पैसे मिलेंगे। साहब, पैसों के लिए तो मयूरी कुछ भी कर जाएगी, बस आप काम बताओ। मोहन, एक काम करो, मुझे बाहर मेरी गाड़ी के पास मिलो। कुछ देर बाद मयूरी बार से बाहर आती है। मोहन मयूरी को गाड़ी में बैठने को कहता है और अपनी बात शुरू करता है। मोहन, देखो मयूरी, बात यह है कि मेरी पत्नी सुहाना की शक्ल हूबहू तुमसे मिलती है। मेरे पिता ने मरने से पहले सारी जायदाद उसके और उसके होने वाले बच्चे के नाम कर दी थी। अब मैं अपने पिता के मरने के बाद पाई पाई को तरस रहा हूँ। मैंने जब तुम्हें देखा तो मुझे लगा कि तुम इस मुसीबत से मुझे छुटकारा दिलवा सकती हो। मयूरी, तो मैं कैसे तुम्हारी मदद कर सकती हूँ साहब? मोहन, मयूरी, मैं अपनी पत्नी को हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से विदा कर दूंगा। उसके बाद तुम सुहाना की जगह मेरे घर में मेरी बीवी बनकर आओगी। तुम्हें देखकर माँ भी नहीं पहचान पाएंगी कि असली बीवी तुम नहीं हो। मैं तुम्हें एक दो दिन में लेने आऊंगा, फिर हमारा खेल शुरू होगा। तुम जायदाद के कागजात पर नकली साइन करके सारी जायदाद मेरे नाम कर दोगी। मैं तुम्हें तुम्हारे हिस्से के पैसे दे दूंगा। उसके बाद तुम अपने रास्ते और मैं अपने रास्ते। मोहन मयूरी से बात करके घर चला जाता है। उसे पता था कि उसे आगे क्या करना है। मोहन, सुहाना, तुम पिताजी के जाने के बाद कब से घर की जिम्मेदारियों को पूरा करने में लगी हो। मैंने सोचा हम हनीमून पर भी नहीं गए, तो अब हो आते हैं। तुम पैकिंग कर लो, कल की टिकट है। सुहाना, पर माँ जी को अकेला छोड़कर हम कैसे जा सकते हैं? आशा, बहू, मुझे पता है तुम मेरा बहुत ख्याल रखती हो, पर मोहन का भी तो तुम्हारे लिए कुछ फर्ज बनता है, और ये तुम्हें घुमाने ले जा रहा है तो मुझे बड़ी खुशी होगी। तुम दोनों हमेशा खुश रहो मेरे बच्चों। मोहन सुहाना को गोवा ले जाता है। वह एक जहाज किराए पर लेता है और मौका देखकर, मोहन, सुहाना, देखो वो मछली कितनी सुंदर है। सुहाना, कहाँ है? मुझे तो दिखाई नहीं दे रही। मोहन, अरे थोड़ा नीचे देखो। सुहाना, मोहन बचाओ, मैं डूब जाऊंगी। मोहन सुहाना को समुद्र में धक्का दे देता है। सुहाना बचाओ बचाओ चिल्लाती रहती है, पर वो उसकी आवाज़ को अनसुना करके चला जाता है और गोवा से सीधा वापस रामनगर आ जाता है। फिर वह मयूरी के घर जाता है। मोहन, अब तुम्हारे नाटक का वक्त आ गया है, मेरे साथ चलो। मोहन मयूरी को सुहाना बनाकर घर पहुंचता है। सुहाना बिना आशा के पैर छुए मोहन के साथ कमरे में चली जाती है।
आशा को अजीब लगता है, पर दोनों को एक साथ खुश देखकर वो कुछ नहीं बोलती। एक दिन आशा, ये आजकल सुहाना बहू को क्या हो गया है? जब से गोवा से आई है कुछ बदली बदली सी है। ना पूजा पाठ करती है, ना चाय नाश्ता बनाती है, हमेशा अपने कमरे में ही रहती है। एक बार पूछकर आती हूँ, शायद तबीयत ठीक ना हो। आशा, सुहाना बहू आजकल बड़ी देर तक सोती हो, तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? मयूरी, ए बुढ़िया, मेरी नींद खराब मत कर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और जल्दी उठूँ या देर तक सोऊं, तेरे बाप का क्या जाता है। यहाँ से जा और मुझे सोने दे। आशा कमरे से रोती हुई बाहर आ जाती है। उसे यकीन नहीं होता कि सुहाना इतनी कैसे बदल गई। मोहन कई बार मयूरी को जायदाद के कागजात पर नकली साइन करने की बात कह रहा था, पर वो बार बार टाल देती थी। एक दिन मोहन, मयूरी, मैं कितने दिनों से तुम्हें बोल रहा हूँ कागजात पर साइन कर दो, पर तुम इतने दिनों से टाल रही हो। अगर तुमने मुझे ज़्यादा समझदारी दिखाई या कोई हेरा फेरी की तो याद रखना, मैं तुम्हें इस घर में सुहाना बना कर ला सकता हूँ तो निकाल भी सकता हूँ। मयूरी, अरे डार्लिंग पतिदेव, वो अभी मैं नकली साइन की प्रैक्टिस कर रही हूँ, जैसे ही सीख जाऊंगी कर दूंगी। मोहन गुस्से में वहां से चला जाता है। मयूरी के बॉयफ्रेंड सतीश का फोन आ जाता है। सतीश, अरे मेरी जान मयूरी, कहाँ हो आजकल, बार में भी नहीं दिखती। मयूरी, बस समझ लो एक मुर्गा फंसाया है जिसे हलाल करना बाकी है बस। मयूरी सतीश को सारी बात बताती है और शराब पीने के लिए घर आने को कहती है। कुछ ही देर में सतीश अपने कुछ दोस्तों के साथ मोहन के घर आ जाता है। मयूरी सतीश और उसके दोस्तों के साथ शराब और सिगरेट का नशा करने लगती है। इतनी देर में आशा आ जाती है और वह मयूरी से कहती है, आशा, सुहाना बहू, ये सब क्या चल रहा है और ये लोग कौन हैं? तुम इन गुंडे लोगों के साथ बैठकर शराब और सिगरेट पी रही हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? इस घर की बहू होकर तुम ये हरकत कर रही हो। आने दो मोहन को जरा। मयूरी, बुढ़िया तू क्या बताएगी अपने बेटे को, वो खुद ही गलत है और मेरे दोस्तों को तूने गुंडा बोला, तुझे तो मैं अभी बताती हूँ। मोहन, मयूरी तुमने मेरी माँ पर हाथ उठाया, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, निकल जा मेरे घर से। मयूरी, तुम्हें शायद कोई गलतफहमी हो रही है मिस्टर मोहन, ये घर तो कब का मेरे नाम हो चुका है, यानी कि सुहाना के नाम। निकलोगे तो अब तुम दोनों माँ और बेटे। सतीश, इन्हें जिंदा मत छोड़ो मयूरी, इन दोनों माँ बेटे को जान से मारना ही ठीक रहेगा। जिंदा रहकर ये हमारे लिए खतरा बन सकते हैं। मैं इन लोगों को साथ ले जाकर दोनों माँ बेटों को खाई से नीचे फेंक देता हूँ। इनकी लाश को पुलिस के कुत्ते भी नहीं ढूंढ पाएंगे। मयूरी, हाँ ये ठीक रहेगा, इन दोनों का मारना ही सही है। आशा, मोहन ये सब क्या है? मोहन, माँ ये मयूरी है। आशा, तो मेरी बहू सुहाना कहाँ है? मेरी बहू सुहाना कहाँ चली गई? मयूरी, तुम्हारी बहू सुहाना को तो तुम्हारा बेटा कब का जान से मार कर आ चुका है।
गोवा में इसने उसे समुद्र में फेंक दिया था। आशा, मोहन, तुझे बेटा कहने में मुझे शर्म आती है। मैंने तुझे अपनी कोख से जन्म दिया है, तू मेरा बेटा कहलाने लायक नहीं है। आशा रोने लगती है। सतीश और उसके साथी आशा और मोहन को पकड़कर ले जाने लगते हैं। तभी पुलिस आ जाती है। इंस्पेक्टर, गिरफ्तार कर लो इन लोगों को। इंस्पेक्टर, सुहाना जी, आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमने इस नकली बीवी को पकड़ लिया है। आशा, सुहाना, मेरी बहू, तुम जिंदा हो, ईश्वर का लाख लाख शुक्र है। सुहाना, माँ जी, कुछ मछुआरों ने मेरी जान बचाई और मैं जैसे तैसे यहाँ पहुँची। पर मैंने जब मयूरी को मेरी जगह यहाँ देखा तो मैं सीधा पुलिस के पास मदद के लिए गई और इन्हें सारी बात बताई। इंस्पेक्टर, मोहन जी, आपको भी हमारे साथ पुलिस स्टेशन चलना होगा। सुहाना, नहीं इंस्पेक्टर साहब, जहाज पर मेरा पैर खुद फिसल गया था, इसमें मोहन की कोई गलती नहीं है। आपने मेरी इतनी मदद की, उसके लिए शुक्रिया। आप इन लोगों को ले जा सकते हैं। पुलिस मयूरी और सतीश को गिरफ्तार कर लेती है। आशा मोहन से कहती है, आशा, देखा मोहन, आज अगर सुहाना तुम्हारी मदद ना करती तो सब कुछ बर्बाद हो जाता, हमारी जान भी चली जाती, और तुमने इसे जान से मारना चाहा। मोहन, सुहाना, मुझे माफ कर दो, मैं अपनी बुरी आदतों के नशे में सही और गलत का फर्क भूल गया था। सुहाना, नहीं नहीं, आप मुझसे माफी मत मांगिए, जो होना था सो हो गया, आप दुखी मत होइए, मैं आपसे बिल्कुल भी नाराज नहीं हूँ। सुहाना की अच्छाइयों ने सुहाना को जिंदा रखा और उसने अपने परिवार को भी बचा लिया। उस दिन से मोहन भी सुधर जाता है और काम पर जाने लगता है। ये देखकर आशा बहुत खुश होती है और सुहाना को गले से लगा लेती है। आज की ये खास और मज़ेदार कहानी आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं।